Hi friends, welcome back to my channel online society. Guys, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप Govt degree college budaun का Online Admission form kaise bhar सकते हैं। तो फ्रेंड्स, video start करने से पहले मैं यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें क्लियर कर दूं। इस बार जो एडमिशन हो रहे हैं वो दो बार आपको अप्लाई करना होगा। पहले आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर कैसे ऑनलाइन अप्लाई करते हैं उसके ऊपर मैं फुल डिटेल video बना चुका हूं, जिस पे आप डेढ़ सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट करके आप अपना ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जिस भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं वो सारे कॉलेज उसमें सिलेक्ट करते हैं। अब वहाँ पर आपने जो भी कॉलेज सेलेक्ट किए होंगे उस कॉलेज में आपको देखना होगा कि उस कॉलेज के एडमिशन की प्रोसेस जो है ऑनलाइन मोड पे हो रही है या ऑफलाइन मोड पे। अगर ऑफलाइन मोड में हो रही है तो कॉलेज से आप डायरेक्टली फॉर्म ले सकते हैं, या फिर जो भी उनका प्रोस्पेक्टस वगैरह होता है वो लेकर डायरेक्टली फॉर्म को भरेंगे, यूनिवर्सिटी वाला फॉर्म अटैच करेंगे, सपोर्टेड डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे एंड कॉलेज में फॉर्म को जमा कर देंगे। अगर कॉलेज के फॉर्म की प्रोसेस यहाँ पर ऑनलाइन है, जैसे हमारा बरेली कॉलेज बरेली उसमें ऑनलाइन होगा, तो यहाँ पर आपको कॉलेज की वेबसाइट पर भी ऑनलाइन करना होगा। उस कॉलेज की वेबसाइट पर ऑनलाइन करने के बाद यहाँ पर अपना कॉलेज वाला एडमिशन फॉर्म, फॉर्म जो हमने ऑनलाइन किया और यूनिवर्सिटी वाला और सपोर्टेड डॉक्यूमेंट लगाकर फिर कॉलेज में जमा करना होगा। तो फर्स्ट यहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी का एडमिशन फॉर्म अप्लाई करना है। जो भी कॉलेज आप सेलेक्ट करेंगे उस कॉलेज में आपको देखना है ऑनलाइन प्रोसेस है ऑफलाइन, तो ऑफलाइन है तो डायरेक्टली फॉर्म जमा कर देंगे, ऑनलाइन है तो कॉलेज की साइट पर भी आपको ऑनलाइन करना होगा। तो आज की इस video में मैं आपको Govt degree college budaun का एडमिशन फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करके बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अपनी video को स्टार्ट करते हैं। तो Govt degree college का एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप ये वेबसाइट ओपन कर लेंगे, G D C budaun dot O R G. इस वेबसाइट का लिंक आपको डायरेक्ट video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं। Then उसके बाद यहाँ पर आपको एक एडमिशन का ऑप्शन मिल जाएगा। एडमिशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, G D C prospectus, fees structure, course offered, general rules, anti ragging and distance education. तो यहाँ पर आप फीस स्ट्रक्चर में क्लिक करके अपनी फ़ीस वगैरह पता कर सकते हैं किस कोर्स की कितनी फ़ीस रहेगी। एंड ऑफर, कोर्सेज ऑफर्ड पर क्लिक करके आप देख सकते हैं इस कॉलेज में क्या-क्या कोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल है। तो हमें अप्लाई करना है तो डायरेक्टली यहाँ एडमिशन वाले ऑप्शन पर ही ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपका एडमिशन का रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। यहाँ पर आप पहला देख सकते हैं, फॉर्म के सभी कॉलम भरना अनिवार्य है। जो कॉलम आपके काम का नहीं है उसमें आप एन ए अथवा जीरो भर सकते हैं। फॉर्म भरने से पूर्व निम्नलिखित प्रपत्र जो है आपको तैयार करके रख लेने हैं। आपका हाई स्कूल का फोटोग्राफ, हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट, जाति मूल निवास, E W S certificate, Aadhaar card या वोटर I D, update की हुई बैंक की पासबुक। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स रहेंगे। तो हमें यहाँ सिंपली नीचे रजिस्ट्रेशन फॉर न्यू स्टूडेंट्स पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्टूडेंट का आधार नंबर फिल करना है, तो बारह डिजिट का स्टूडेंट का आधार नंबर फिल कर देंगे।
हाई स्कूल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग स्टूडेंट का नाम फिल कर देंगे एंड यहाँ पर आपको अपना एक अल्फा न्यूमेरिक पासवर्ड जनरेट कर लेना है एंड यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है उसे कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद सिंपली यहाँ साइन नाउ पर क्लिक करेंगे। साइन अप नाउ पर जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे ही यहाँ पर आप रजिस्टर हो जाएंगे एंड यहाँ आपको लॉगिन फॉर्म पर क्लिक करना है। लॉगिन फॉर्म पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आधार नंबर से आपने अभी रजिस्ट्रेशन किया था सेम आधार नंबर को यहाँ पर दर्ज करेंगे एंड जो पासवर्ड अभी आपने बनाया था सेम पासवर्ड को यहाँ पर आपको दर्ज करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर आपको दिखाई देगा जिसमें आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, profile, fill form and log out. तो हमें सिंपली यहाँ फिल फॉर्म पर क्लिक करना है। फिल फॉर्म पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना होगा। तो यहाँ पर जो आप रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करते हैं जिसमें आप डेढ़ सौ रुपये की फ़ीस पेमेंट करते हैं, वो वाला रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है जो कि आपका एम ट्वेंटी टू से स्टार्ट होगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी स्ट्रीम सेलेक्ट करनी है। तो जिसमें भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आर्ट्स साइड से बीए में लेना चाहते हैं, साइंस बीएससी में लेना चाहते हैं, जेडबीसी से या पीसीएम से या फिर कॉमर्स से। तो हमारा बीकॉम का है तो कॉमर्स सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सिंपली यहाँ पर कोर्सेज सेलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पर आपको कोर्स सेलेक्ट कर लेना है अपना B A B C B com जो भी होता है वो सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर सेमेस्टर आपको वन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टूडेंट का आधार नंबर फिल कर देना है। स्टूडेंट का वोटर आईडी फिल करेंगे, अगर नहीं है वोटर आईडी तो यहाँ पर सिंपली एनए फिल कर देंगे। इसे स्टार्टिंग में ही दिया गया था, जो डॉक्यूमेंट्स नहीं है उसका एनए कर देंगे या फिर उसमें जीरो फिल कर देंगे। तो हमारे पास वोटर आईडी संख्या नहीं है तो इसे एनए फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट एप्लीकेशन नंबर पूछा जाएगा एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो मूल्यवास होता है उसका आवेदन क्रमांक जो आपका ऊपर होता है बड़ा वाला एंड नीचे उसके सर्टिफिकेट नंबर होता है। तो यहाँ पर दोनों प्रमाण पत्र संख्या एंड एप्लीकेशन नंबर दोनों यहाँ पर वन बाई वन दर्ज कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट का नाम फिल कर देंगे। तो जो भी स्टूडेंट का नाम होता है हाई स्कूल की मार्कशीट के अकॉर्डिंग सारी डिटेल्स को फिल करेंगे। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट करेंगे। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद ब्लड ग्रुप सेलेक्ट करेंगे। अगर ब्लड ग्रुप नहीं पता है तो नीचे नॉट एप्लीकेबल का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट का फादर नेम फिल करेंगे, स्टूडेंट की मदर नेम फिल करेंगे। अगर कोई फीमेल कैंडिडेट है और मैरिड है तो उसके हस्बैंड का नाम यहाँ पर फिल कर देंगे, अदरवाइज एन ए फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद कैंडिडेट की यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे, S C, O B C, general, E W S जो भी होता है वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट की नेशनलिटी सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद स्टूडेंट का प्लेस बर्थ सिलेक्ट कर, फिल कर देना है अपना। तो इसमें आप अपना डिस्ट्रिक्ट फिल कर सकते हैं। उसके बाद रिलीजन पूछा जाएगा तो रिलीजन आपको हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी होता है सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपकी जाति पूछी जाएगी तो जो भी आपकी जाति होती है वो यहाँ पर आपको फिल कर देनी है। जाति फिल करने के बाद यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट का एप्लीकेशन नंबर डालना है एंड यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर, तो दोनों आपके अलग अलग होते हैं। एप्लीकेशन नंबर में यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर दर्ज कर देंगे, सर्टिफिकेट नंबर में यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट नंबर दर्ज कर देना है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा living since in UP years, तो यहाँ पर आप यूपी में कितने साल से रह रहे हैं, तो जितने साल से रह रहे हैं वो यहाँ पर फिल कर देंगे। अगर आप जन्म से ही यूपी में रह रहे हैं तो जितनी आपकी एज होगी सेम एज को ही यहाँ पर आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस फिल कर देना है। तो सबसे पहले आपको हाउस नंबर डालना है, हाउस नंबर नहीं है तो जीरो फिल कर सकते हैं।
उसके बाद आपका विलेज एंड कॉलोनी जो भी होता है वो फिल कर देंगे इसमें। उसके बाद यहाँ पर आपका जो ब्लॉक लगता है ब्लॉक फिल कर देंगे। उसके बाद आप अपना पोस्ट ऑफिस यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद पिन कोड, अपना डिस्ट्रिक्ट फिल कर देंगे एंड यहाँ पर स्टेट उत्तर प्रदेश या जो भी होता है वो सिलेक्ट फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछा जाएगा, यानी अपनी पत्राचार का पता। तो परमानेंट एड्रेस में आप वो एड्रेस फिल कर सकते हैं जो आपके आधार में है। एंड करंटली आप यहाँ कहीं किराए पर रहते हैं तो उसमें आप अपना कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल कर सकते हैं। दोनों अगर आपका सेम होता है तो सेम एड्रेस को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर आपको टिक करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर फिजिकल डिसेबिलिटी का पूछा जाएगा, तो कोई अगर फिजिकल डिसेबल्ड है तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देंगे। सबसे पहले आपको डिसेबिलिटी टाइप फिल करना है, उसके बाद परसेंटेज फिल करनी है डिसेबिलिटी की एंड डिसेबल सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर दर्ज कर देना है। अगर आपको डिसेबल पर्सन नहीं है तो सिंपली इन दोनों कॉलम्स में आपको एन ए फिल कर देना है एंड सर्टिफिकेट नंबर में यहाँ पर जीरो फिल कर देंगे। उसके बाद आप आपकी डिपेंडेंसी पूछी जाएगी, तो यहाँ पर अगर आप किसी आर्मी अफसर पर डिपेंडेंट हैं यानी आपके फादर आर्मी में, तो इसे येस कर देंगे, अदरवाइज नो रहने देंगे। अगर आपके फादर फ्रीडम फाइटर थे तो यहाँ पर येस करेंगे, अदरवाइज इसे नो ही रहने देंगे। या फिर आपके मदर एंड फादर में से कोई degree college का स्टाफ है या टीचर है तो उसे येस कर देंगे, अदरवाइज आप इसे नो ही रहने देंगे। उसके बाद वेटेज का आएगा, तो यहाँ पर अगर आपके पास एनएसएस रह चुकी है तो आप एनएसएस सेलेक्ट कर लेंगे, जिसमें आपको दो तरह की मिल जाएगी, एक 240 घंटे और 120 घंटे का एक जो कैंप होता है, और एक कैंप आपने किया तो फर्स्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर सात दिन वाला कैंप एंड दोनों कैंप आपने किए हैं तो सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसमें आपको कुछ वेटेज मिल जाता है और आपकी मेरिट में जो है आपको कुछ कंसेशन मिल जाता है। तो अगर आपके पास एनएसएस है तो ज़रूर से इसे सिलेक्ट करें, हमारे पास नहीं है तो इसे रहने देंगे। अगर आपके पास गेम्स वगैरह हैं तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इंटर यूनिवर्सिटी या फिर नेशनल लेवल जो भी होता है। उसके बाद एनसीसी का पूछा जाएगा, आपके पास एनसीसी का जो भी सर्टिफिकेट होता है वो फिल कर सकते हैं। उसके बाद रेंज रोवर स्काउट गाइड वगैरह का कुछ होता है तो वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक वेटेज का क्राइटेरिया और आपको मिल जाएगा, नॉन स्ट्रीम में जाना चाह रहे हैं, जैसे अगर आपके पास इंटर में साइंस है आप बीए में जाना चाह रहे हैं, कॉमर्स है इंटर में और आप बीए में जाना चाहते हैं, आपके पास इंटर में एग्रीकल्चर आप बीए में जाना चाहते हैं, बीएससी से एमए में जाना चाहते हैं या फिर बीकॉम से एमए में जाना चाहते हैं, तो वो भी यहाँ पर आपको वेटेज का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके पास इंटर है और आप बीए में जाना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर साइंस टू बीए सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर भी आपको कुछ वेटेज देखने के लिए मिल जाएगा। तो हमारा कॉमर्स ही, हम कॉमर्स से जा रहे हैं तो इससे नो ही नन ही रहने देंगे। उसके बाद गैप का भी पूछा जाएगा आपसे, जैसे अगर आपका 2021 में इंटर हो गया था और लास्ट ईयर आप एडमिशन नहीं ले पाए थे तो यहाँ पर जो भी आपका गैप होता है एक साल दो साल वो सिलेक्ट कर लेंगे। हमारा कोई गैप नहीं है तो इसे भी नन ही रहने देंगे।
उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट का मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, तो सिंपली यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको फिल कर देना है। उसके बाद स्टूडेंट का व्हाट्सअप नंबर पूछा जाएगा, तो व्हाट्सअप नंबर अगर आपका सेम ही होता है तो सिंपली इसे यहीं पे कॉपी पेस्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट की ईमेल आईडी आपको फिल कर देनी है। सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद सिंपली यहाँ आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे कोर्सेज की डिटेल्स पूछी जाएगी। तो हम यहाँ पर बी कॉम फर्स्ट ईयर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो सबसे पहले हमें अपनी हाई स्कूल की डिटेल्स यहाँ देनी है। हाई स्कूल को सिलेक्ट करेंगे, हाई स्कूल की पासिंग ईयर सिलेक्ट करेंगे, अपना हाई स्कूल का रोल नंबर फिल करेंगे, स्ट्रीम सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी होता है आपके पास आर्ट साइंस, साइंस यहाँ पर एम का मतलब मैथ हो गया एंड बी का मतलब बायोलॉजी, तो जो भी होता है साइंस मैथ बायोलॉजी वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके हाई स्कूल के ऑब्टेंड मार्क यहाँ पर आपको फिल कर देने हैं एंड यहाँ पर आपको मैक्सिमम मार्क्स फिल कर देने हैं हाई स्कूल के। उसके बाद हाई स्कूल के आपके जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं, तो अगर आप यूपी बोर्ड से होंगे तो मोस्टली आपके पास छः ही सब्जेक्ट होंगे, तो सारे सब्जेक्ट्स को यहाँ पर फिल कर देंगे। छः सब्जेक्ट को फिल करने के बाद यहाँ पर अपना बोर्ड कर लेना है, तो यूपी बोर्ड, सीबीएसई, आईसीएसई जो भी बोर्ड होता है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपकी हाई स्कूल की डिटेल्स है वो नीचे आ जाएगी। इसमें कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा, अदरवाइज आप सही है तो यहाँ पर आप इंटर की डिटेल्स को फिल कर सकते हैं। तो इंटर की भी यहाँ पर सबसे पहले आपको पासिंग ईयर फिल करनी है, अपना रोल नंबर फिल करना है, अपनी स्ट्रीम सिलेक्ट करनी है एंड आपको यहाँ पर अपने ऑप्टेंड मार्क्स फिल करने हैं, मैक्सिमम मार्क्स फिल करने हैं एंड यहाँ पर जो भी आपके सब्जेक्ट है वन बाई वन सबको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बोर्ड सिलेक्ट करना है एंड यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इंटर तक की डिटेल्स ही रखेंगे। आने वाले टाइम में अगर आप कभी पोस्ट ग्रेजुएशन का अप्लाई करते हैं तो उस केस में यहाँ पर आपको graduation first year, second year, third year बाकी सारी डिटेल्स भी फिल करनी होती है। तो हमारा फिल हो चुका है, हम सिंपली यहाँ नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको स्टूडेंट का एक फ़ोटो अपलोड कर देना है। तो फोटो यहाँ पर आप 200 बाई 200 पिक्सल में अपलोड करेंगे। तो चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे, अपने फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे एंड अपलोड फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे। अपलोड फोटो पर क्लिक करने के बाद जो यहाँ पर आपका स्टूडेंट का फ़ोटो है वो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने मेजर तीन सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेने हैं। तो यहाँ पर अगर आपको सब्जेक्ट्स में प्रॉब्लम होती है फिल करने में तो आप अपने टीचर की हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पर मोस्टली जो बीए में लोगों को ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कौन कौन से सब्जेक्ट लेने चाहिए, तो उस केस में वो अपने टीचर की हेल्प ले सकते हैं या फिर अपने इंटरेस्ट के हिसाब से अपने सब्जेक्ट्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं तीन, वो आपको सिलेक्ट कर लेने हैं। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे माइनर सब्जेक्ट्स पूछे जाएंगे। तो माइनर सब्जेक्ट्स, तो ये जो माइनर सब्जेक्ट्स है ये भी आपको कॉलेज में पता करने के बाद ही यहाँ पर आपको फिल करना है। अगर आप इसे अभी माइनर सब्जेक्ट को फिल नहीं करने चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप माइनर सब्जेक्ट को ऐसा ही छोड़ दीजिए।
आप इसे फिल मत कीजिए। अभी आपको सिंपली यहाँ डायरेक्टली आप मेजर सब्जेक्ट को फिल कीजिए and next to final step पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो आपका पूरा प्रिंट प्रीव्यू वो इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो सारी डिटेल्स है एक बार ही उसको ध्यान से चेक कर लेना है। कुछ भी किसी तरीके का इसमें आप करेक्शन करना चाहते हैं तो इस तरीके का आपको इधर एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो प्रोफाइल पर क्लिक करके अपनी जो बेसिक डिटेल्स है उसका करेक्शन कर सकते हैं। प्रीवियस इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके आप अपना जो मार्क्स भरे थे हाई स्कूल इंटर के उनकी डिटेल्स को करेक्शन कर सकते हैं। फोटो पर क्लिक करके अपने फोटो डिटेल्स को करेक्शन कर सकते हैं एंड सब्जेक्ट पर क्लिक करके अपने सब्जेक्ट को भी एडिट कर सकते हैं। तो हमारा सब कुछ सही है। तो यहाँ सिंपली आपको फॉर्म सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद पूछा जाएगा आर you sure, तो कंफर्मेशन के लिए इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद जो हमारा पूरा फॉर्म है वो फिल हो चुका है। तो हमें यहाँ पर प्रिंट डिटेल फॉर्म पर क्लिक करना है। प्रिंट फील्ड फॉर्म पर जैसे हम क्लिक करेंगे वैसे ही हमारे जो फॉर्म की PDF है वो कुछ इस तरीके की आ जाएगी। तो यहाँ पर टोटली पाँच प्रिंट में आपका PDF आएगी। तो इसे आपको प्रिंट कर लेना है। फोर प्रिंट तो आपको जो कॉलेज है और यूनिवर्सिटी वाला फॉर्म है उसमें अटैच करके बाकी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अटैच करके कॉलेज में जमा कर देना है। फिफ्थ जो पेज होगा उसे आपको सेफली रख लेना है। इसमें आपका आपका फॉर्म नंबर मिल जाएगा, आपकी यूजर आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगी। तो अगर आपका मेरिट लिस्ट में नंबर आ जाता है तो उस केस में इस फॉर्म के जरिए जो हमारा एप्लीकेशन आईडी वगैरह है इसी से लॉगिन करके हम अपनी फ़ीस पेमेंट एंड बाकी की प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर जब आपका मेरिट लिस्ट में नंबर आ जाता है तो उसी सेम आईडी पासवर्ड से यहाँ पर आपको लॉगिन करना है एंड यहाँ पर डिपॉजिट फ़ीस का हमें ऑप्शन मिलेगा। तो डिपॉजिट फ़ीस का ऑप्शन मिलने के बाद अभी यहाँ पर देखिए लिखा आ रहा है contact college, proceed for further with your complete profile print out. तो अभी तो हमें केवल प्रिंट आउट जमा करना है। जब हमारा मेरिट लिस्ट में नंबर आ जाएगा, हमारा कॉलेज से फॉर्म वेरीफाई कर दिया जाएगा, तो हमें यहाँ फीस पेमेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, जिस पर क्लिक करके हम अपनी फ़ीस पेमेंट करेंगे। उसके बाद हमारा कॉलेज उस फीस को वेरीफाई करता है एंड उसके बाद हमारा आई कार्ड एंड हमारी फ़ीस रसीद हमें अलॉट कर दी जाती है, जिसका प्रिंट आउट करके आप अपने कॉलेज से उस आई कार्ड पर मोहर वगैरह लगवा सकते हैं एंड यहाँ पर जो आपका एडमिशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है। तो आई होप आपको वीडियो में बताई पूरी जानकारी अच्छे समझ में आ गई होगी। कुछ भी समझ में नहीं आता तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे इस वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। मिलते हैं आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।